नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संतोष निकम और मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है back benchers of stocks. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के कल के दिन के मेरे मैजिकल लेवल्स, कल के दिन के मेरे प्रेडिक्शन के साथ में। साथ ही यहाँ पे डिस्कस करेंगे तीन स्टॉक्स जो कि लिस्टेड है फ्यूचर एंड ऑप्शंस में भी। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग जो भी डिस्कशन करने वाले हैं पूरा का पूरा जो है वो हमारे सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए है। मैं इसमें से कोई भी स्क्रिप्ट को या फिर स्टॉक को या फिर इंडेक्स के किसी भी लेवल पे आप लोगों को रिकमेंड नहीं करूंगा ट्रेड करने के लिए। इन्हें सिर्फ और सिर्फ आप लोग जो है अपने एजुकेशनल पर्पस के लिए यूज करिएगा। और मैं सेबी रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिस्ट नहीं हूं और आप लोग कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह जो है वो जरूर लीजिए। तो आइए यहाँ पे शुरुआत करते हैं हमारे आज के इस एजुकेशनल वीडियो।
वीडियो को यहाँ पे शुरुआत करेंगे जो भी लेवल्स कल हम लोगों ने डिस्कस किए थे आज की हमारी इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए, उसके परफॉर्मेंस के साथ में शुरुआत करेंगे बैंक निफ्टी के साथ में। दोस्तों कल के वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि आज एक बैंक निफ्टी में शार्प फॉल जो है वो एक्सपेक्टेड है और वो आज हम लोग को देखने को भी मिला था। टारगेट हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ था fifty one thousand one hundred fifty four का, जो कि हमारा लेवल फोर भी था। और हर वीडियो में आप लोग के साथ में डिस्कस करते रहता हूँ कि लेवल फोर इंडेक्स के साथ में इंपॉर्टेंट रिवर्सल का लेवल होता है। बहुत ही शानदार रिवर्सल जो है वो आज हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिला था और सी साइड में बहुत अच्छे प्रॉफिट्स देखने को मिले थे। इनफैक्ट मॉर्निंग में भी हम लोगों को पी साइड में अच्छे प्रॉफिट्स आज के दिन में देखने को मिले थे। अगर से बात करेंगे निफ्टी के बारे में तो निफ्टी में भी एक चैनल जो है वो मैंने आप लोग के साथ में डिस्कस किया हुआ था। साथ में यहाँ पे twenty three thousand three hundred fifty six का लेवल भी डिस्कस किया हुआ था। यहाँ पे पिन पॉइंट सपोर्ट जो है वो क्रिएट किया था निफ्टी ने एक डबल बॉटम के फॉर्मेशन के साथ में। बहुत ही अच्छी अपसाइड की रैली जो है वो आज हमें यहाँ पे देखने को मिली थी। ओवरऑल दोस्तों इन लेवल्स के साथ में हमारी जो एक्यूरेसी है वो बरकरार है और मेरी कोशिश रहेगी इसे ऐसे ही मेंटेन रखने की। अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो ऐसे ही लर्निंग वीडियोस के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपना telegram का लिंक दे करके रखा हुआ है, जहां पे आप लोग मुझे live मार्केट के अपडेट्स के लिए ज़रूर फॉलो करें। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर वीडियो को लाइक और कमेंट नहीं किया हुआ है तो ज़रूर कर दीजिए।
दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एलाइस ब्लू का अकाउंट ओपनिंग लिंक जो है वो दिया हुआ है। लिंक थ्रू अकाउंट ओपन करके आप लोग मेरे प्लैटिनम ग्रुप को जो है वो फ्री ऑफ कॉस्ट में एंजॉय कर सकते हैं, जहां पे मैं अपने live मार्केट के जो सेटअप्स है वो आप लोगों के साथ में डिस्कस करते रहता हूं। तो उसका लाभ आप लोग कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट में उठा सकते हैं। अकाउंट ओपनिंग भी फ्री है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अकाउंट ओपनिंग का लिंक जो है वो दे करके रखा हुआ है।
इसके बाद में वीडियो में आगे जाकर के हम लोग डिस्कशन करते हैं स्टॉक्स के बारे में जो कि लिस्टेड है फ्यूचर एंड ऑप्शंस में भी, लेकिन वो सीधा टिप्स में आ रहा था, इसलिए हम लोगों ने उस स्ट्रैटेजी को कुछ दिनों के लिए पॉज करके रखा हुआ है। अगर आप लोग स्टॉक ऑप्शंस पे भी ट्रेड करते हैं तो मैं जिस स्ट्रैटेजी पे आप लोगों के साथ में स्टॉक्स डिस्कस करता था वो मेरी सबसे इंपॉर्टेंट स्ट्रैटेजी स्क्रीनर के साथ में यूट्यूब पे मैंने आप लोगों के साथ में फ्री में डिस्कस करके रखी हुई है। वीडियो को जाकर के चेक कर लीजिए, आप लोगों के लिए बहुत बेनिफिशियल वीडियो जो है वो साबित हो सकता है। आगे जाकर के वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के कल के दिन के मेरे मैजिकल लेवल्स के बारे में। पहले तो इसका प्रेडिक्शन चेक कर लेते हैं। ओवरऑल दोस्तों अगर प्रेडिक्शन के बारे में बात करेंगे तो एक क्रॉस कनेक्शन हम लोगों को आज निफ्टी एंड बैंक निफ्टी में दिखाई दिया है, जिसमें निफ्टी थोड़ी ज़्यादा BULLISH दिखाई दी है कंपेयर टू बैंक निफ्टी। अगर से बात करेंगे कल के ट्रेंड के बारे में तो कल मेरे हिसाब से यहाँ ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट जो है वो पॉसिबल है और अगर ऐसे आज हो जाता है तो एक BULLISH ट्रेंड हम लोगों को एक्सपेक्टेड है। Twenty three thousand five hundred twenty का यहाँ पे इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा जिसके नीचे निफ्टी वीक हो सकती है। Twenty three thousand four hundred eighty seven, twenty three thousand four hundred forty five, twenty three thousand three hundred ninety eight और twenty three thousand three hundred forty eight यहाँ पे हमारे डाउन साइड के लेवल्स रहेंगे। तो twenty three thousand five hundred sixty के ऊपर निफ्टी BULLISH हो सकती है। Twenty three thousand six hundred five, twenty three thousand six hundred forty four, twenty three thousand six hundred eighty five और twenty three thousand seven hundred thirty यहाँ पे हमारे अपसाइड के लेवल्स रहेंगे।
दोस्तों इस वीडियो में जो भी स्टॉक्स और इंडेक्स के जो भी लेवल्स हम लोगों ने एजुकेशनल पर्पस के लिए डिस्कशन किया हुआ है, इसको अगर आप लोगों को live मार्केट में पेपर ट्रेडिंग के लिए टेस्ट करना है तो सबसे बेहतर टाइम फ्रेम मैं यूज करता हूं अपनी पर्सनल ट्रेडिंग के लिए, वो है पांच मिनट की टाइम फ्रेम। यहाँ पे जो भी हम लोगों ने लेवल डिस्कस किया है कि इस लेवल के ऊपर बैंक निफ्टी मुझे BULLISH लग रही है। अब ऑब्वियसली चीज है, ये मेरा पर्सनल व्यू है, इस पे ट्रेड करना मैं आप लोगों को रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, लेकिन अगर आप लोग पेपर ट्रेडिंग के लिए इसे यूज कर रहे हैं तो पांच मिनट की जो हम लोगों की यहाँ पे कैंडल है वो इस लेवल के ऊपर क्लोजिंग जो है वो देना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। जब नेक्स्ट कैंडल उसका हाई ब्रेक करेगी तब हम लोग उसे कंसिडर जो है वो कर सकते हैं। और यहाँ पे जो सपोर्ट का लेवल हम लोग इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं वो सपोर्ट जो है वो हमारे लिए स्टॉप लॉस के तौर पर भी काम करता है। वहां पे भी मैं पांच मिनट की टाइम फ्रेम की कैंडल स्टिक जो है इसके प्रेफरेंस देता हूं पांच मिनट की कैंडल कैंडल क्लोजिंग के लिए। अब दोस्तों यहाँ पे कैंडल क्लोजिंग कभी कभी बहुत बड़ी हो जाती है, जो कि आप लोग वॉल्यूम देख करके जो है यहाँ पे प्रेडिक्ट कर सकते हैं। इस चीज पे भी आप लोगों को ध्यान रखना होता है। जो भी लेवल्स हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं, अपसाइड के लेवल्स या फिर डाउनसाइड के लेवल्स, ये आपके लिए सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का काम जो है वो live मार्केट में करते हैं। साथ में दोस्तों मेरी मैजिकल लेवल्स की जो थियरी है इसके बेसिस पे जो भी स्टॉक्स हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कस किए हैं, इन स्टॉक्स के साथ में जो हमारा लेवल थ्री होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल होता है। यहाँ से रिवर्सल्स हम लोगों को देखने को मिल जाते हैं। साथ में इंडेक्स यानी कि निफ्टी बैंक निफ्टी के जो भी लेवल्स हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं, इन लेवल्स के साथ में लेवल फोर जो होता है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रिवर्सल का लेवल होता है, जिसके ऊपर भी आप लोगों को यहाँ पे ध्यान रखना जो है वो होता है।
दोस्तों बैंक निफ्टी में हम लोगों को एक फ्लैग पैटर्न जो है वो यहाँ पे दिखाई दे रहा है एंड मेरे हिसाब से अगर निफ्टी में कल ब्रेकआउट आता है तो इस ट्रेंड लाइन को, इस रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट कल के दिन में हमें बैंक निफ्टी पे भी देखने को मिल सकता है। ओवरऑल बैंक निफ्टी में भी एक BULLISH ट्रेंड कल के दिन में एक्सपेक्टेड है। इक्यावन हज़ार आठ सौ का यहाँ पे इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा जिसके ऊपर बैंक निफ्टी BULLISH हो सकती है। इक्यावन हज़ार नौ सौ तीस, बावन हज़ार एक सौ तेईस, बावन हज़ार दो सौ सत्तर और बावन हज़ार चार सौ अड़तालीस यहाँ पे हमारे अपसाइड के लेवल्स रहेंगे। तो इक्यावन हज़ार छह सौ सत्तर के नीचे बैंक निफ्टी वीक हो सकती है। इक्यावन हज़ार पाँच सौ सरसठ, इक्यावन हज़ार चार सौ छत्तीस, इक्यावन हज़ार तीन सौ पैंतालीस और इक्यावन हज़ार दो सौ अड़तीस यहाँ पे हमारे डाउन साइड के लेवल्स रहेंगे। सो दोस्तों वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किए हैं निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के कल के दिन के मेरे मैजिकल लेवल्स, कल के दिन के मेरे प्रेडिक्शन के साथ में।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो ऐसे ही लर्निंग वीडियोस के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपना telegram का लिंक दे करके रखा हुआ है, जहां पे आप लोग मुझे live market के अपडेट्स के लिए जरूर फॉलो करें। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, अगर वीडियो को लाइक और कमेंट नहीं किया हुआ है तो जरूर कर दीजिए। Thank you so much.